नमस्कार, जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel important MCQ by SANDEEP में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम यूपी टेट 8 जनवरी 2020 को जो पेपर हुआ था उसकी आंसर की आ गई थी 14 जनवरी को, और 14 जनवरी के बाद आपत्तियों का सिलसिला शुरू हुआ और ये 17 तारीख इसकी लास्ट डेट थी और तब तक 17 तारीख की रात 12 बजे तक 1300 प्लस आपत्तियां आई हैं। और दोस्तों ये एक छोटी सी अपडेट है, इसकी जो विस्तृत रूप है इसकी विस्तृत चर्चा चलिए करते हैं, देखते हैं क्या है पूरी खबर। तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं स्क्रीन पर, परीक्षा में पूछे गए सवालों पर 1261 अभ्यर्थियों की आपत्ति। ये कल रात 9 बजे तक की खबर है। 9 बजे से लेकर 12 बजे तक और भी आपत्तियां होंगी, तो इससे हम ये अंदाजा लगा रहे हैं कि 1300 प्लस अभ्यर्थियों ने आपत्ति की है। तो चलिए इसमें है क्या वो देख लेते हैं। यहां पर आप देख सकते हैं लिखा हुआ है, उत्तर प्रदेश शिक्षक पात्रता परीक्षा 2019 में पूछे गए सवालों पर आपत्तियों की संख्या अंतिम दिन और बढ़ गई। शुक्रवार रात 9 बजे तक 1261 अभ्यर्थियों ने प्रश्नों के जवाब पर असहमति जताई है। मैंने अभी बताया ये 9 बजे तक का डाटा है, 9 बजे से लेकर 12 बजे तक और ज्यादा आपत्तियां दर्ज कराई गई होंगी, तो इसका जो आंकड़ा है वो 1300 प्लस हो गया होगा। यह संख्या मध्य रात्रि तक और बढ़ सकती है। शासनादेश में स्पष्ट प्रावधान होने के बाद भी तमाम अभ्यर्थियों ने बिना शुल्क जमा किए आपत्ति भेज दी। परीक्षा संस्था उन पर विचार नहीं करेगी। मतलब जिन्होंने बिना फीस भरे आपत्ति दर्ज कराई है उनकी प्रश्नों पर संस्था बिल्कुल भी विचार नहीं करेगी। परीक्षा नियामक प्राधिकारी कार्यालय के अनुसार 14 जनवरी को मध्याह्न से यूपी टीईटी के प्रश्नों पर आपत्ति लेने की प्रक्रिया शुरू हुई और शुक्रवार रात 9 बजे तक प्राथमिक स्तर की परीक्षा के लिए 1105 आपत्तियां मिली हैं। उनमें से सात सौ सड़सठ ने ही शुल्क जमा किया है। ये प्राथमिक स्तर की बात बताई जा रही है। ऐसे ही उच्च प्राथमिक स्तर की परीक्षा में पूछे गए सवालों पर एक सौ छप्पन आपत्तियां मिली हैं, उनमें निन्यानवे ने ही शुल्क जमा किया है, बाकी के सत्तावन लोगों ने शुल्क नहीं जमा किया है। कुल बारह सौ इकसठ आपत्तियों में आठ सौ छाछठ ही मान्य है, जबकि तीन सौ पंचानवे शुल्क न जमा होने से खारिज हो जाएंगी। सचिव अनिल भूषण चतुर्वेदी ने कहा है आपत्ति में संख्या में और बढ़ोतरी हो सकती है, क्योंकि ये जो डाटा ये 9 बजे तक का है और 9 से 12 के बीच 3 घंटे का जो वक्त होता है इसमें और भी ज़्यादा लोग आपत्ति दर्ज करा चुके होंगे, तो निश्चित तौर पर ये आंकड़ा 1300 प्लस पहुंच चुका होगा। तो दोस्तों आपने अगर आपत्ति दर्ज कराई है तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइए और ये भी बताइए कि कितने प्रश्नों पर आपने आपत्ति दर्ज कराई है। इस वीडियो से संबंधित अगर आपके पास कोई सुझाव है, राय है, तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमें जरूर बताएं। ओके दोस्तों, और ऐसे ही डीएलएड के सभी तैयारी और सुपर टेट, शिक्षक भर्ती, यूपी टेट की पूरी तैयारी के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और ऐसे ही बिग अपडेट के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, घंटी का निशान जरूर दबाएं।
मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।